सो हेलो एवरीवन आज हम करने जा रहे हैं Matrix and Determinant के क्वेश्चन प्रैक्टिस। लास्ट वीडियो में हमने Matrix के अलग एंड Determinant के अलग कॉन्सेप्ट पढ़े थे। सो हम कॉन्सेप्चुअली हम कह सकते हैं कि हमने सब कॉन्सेप्ट पढ़ चुके हैं एंड अब बारी है क्वेश्चन सॉल्व करने की। आप पहले कॉन्सेप्ट पढ़िए, उसके बाद न्यूमेरिकल सॉल्व करिए जो मैं करा रहा हूँ, then आपका चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। सो स्टार्ट करते हैं न्यूमेरिकल से। इसमें Matrix एंड Determinant दोनों के जो क्वेश्चन है वो कॉम्बाइन है। सो, पहले क्या बोल रहे हैं, Matrix दे रखी है हमें एंड बोल रखा है स्क्यू सिमेट्रिक। हमें ध्यान रखने वाली बात क्या है, स्क्यू सिमेट्रिक दे रखी है। क्वेश्चन बड़े आसान होते हैं, कुछ नहीं होता, बस हमें टर्म को पहचानना होता है क्या दे रखा है एंड उसी को हमें अगर पता है हमें कंसेप्चुअल की क्या है, then हमारे क्वेश्चन हो जाएगा। एंड हमें सिक्स एक्स प्लस वाई की वैल्यू निकालनी। तो स्क्यू सिमेट्रिक Matrix का मतलब मैंने आपको बताया था कि जिसमें एलिमेंट जो है ए ट्रांसपोर्ट अगर हम निकालेंगे और अगर वो माइनस ए का जाएगा तो हम कहते हैं स्क्यू सिमेट्रिक। सो स्क्यू सिमेट्रिक की तो ये डेफिनेशन होती है। अब मैंने एक और चीज़ बताई थी कि डायगोनल एलिमेंट्स है स्क्यू सिमेट्रिक में वो जीरो जीरो होते हैं। सो यहाँ पे ये जीरो है, ये जीरो है, तो मतलब हम वाई की वैल्यू निकाल सकते हैं विच इज वाई की वैल्यू क्यों हो जाएगी जीरो। ये मैंने बताई थी स्क्यू सिमेट्रिक के time property. And skew symmetric मैंने बताया था जो ये वाले एलिमेंट होते हैं, जैसे जो हम ट्रांसपोज करते हैं वो माइनस में आते हैं। सो अगर हम इसको ट्रांसपोज में लेंगे, जैसे ये Matrix हम लिख लेते हैं, ए लिखी zero minus one three x one y minus five minus six zero and it is a matrix. And हम इसका ए ट्रांसपोज लेंगे तो zero minus one three x one y minus five minus minus six five and zero. So हमने पढ़ा था जो ए ट्रांसपोज होता है वो माइनस ए के बराबर होता है। सो ये इक्वल हो जाएगा minus of A, minus of A हम कर देते हैं, मैं यहाँ कर देता हूँ minus of A. So minus of A करेंगे तो हम zero one minus three x minus one minus y and here five and six minus five zero. मैंने कुछ नहीं करा, मैंने माइनस ए से मल्टीप्लाई कर दी, ये माइनस ए से मल्टीप्लाई करके मैंने लिख दी Matrix. तो अब हम A transpose equal to minus A करेंगे, ये माइनस ए है, ये ए ट्रांसपोज है, तो हम इससे हमारी एक्स की वैल्यू भी हमारे आ जाएगी। सो माइनस थ्री एक्स इसके इक्वल दिखा रहा है सिक्स के इक्वल। सो यहाँ मैं कर देता हूँ minus three x is equal to minus six के इक्वल है, minus minus cancel. So x is equal to two है वैल्यू हमारे पास, एक्स वैल्यू टू निकल गई, वाई की वैल्यू जीरो निकल गई। हमें निकालना क्या है, six x plus y. So six x plus y की वैल्यू क्या जाएगी, six into two plus zero. So six two जा ट्वेल्व एंड ट्वेल्व is our answer. तो यहाँ पे हमने समझा कैसे स्क्यू सिमेट्रिक Matrix दे रखी थी एंड हमें उसके अंदर एक्स एंड वाई दे रखा था and six x plus y की वैल्यू निकालनी थी। सो आपको कुछ नहीं, इसमें कुछ नहीं क्वेश्चन था, बट इसमें यही था बस सिंपल सा कि स्क्यू सिमेट्रिक की प्रॉपर्टी आनी चाहिए आपको, देन आप क्वेश्चन कर लेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन भी हमारे पास Matrix एंड Determinant से ही है। सो, इसमें दे रखा है एक ही Matrix दे रखी है, एक ही Matrix दे रखी है एंड Determinant ऑफ एक्स की वैल्यू निकालनी है। सो, हम पहले इसका Determinant सॉल्व करेंगे इसमें एंड इसका Determinant सॉल्व करेंगे एंड इक्वल कर देंगे, इक्वल दे रखा है, इक्वल हो जाएगा तो हमारी एक्स मॉड एक्स की वैल्यू आ जाएगी। सॉरी, यहाँ पे मॉड एक्स बहुत जरूरी है, मतलब मॉड एक्स का मतलब क्या है, जैसे हमारे पास कोई वैल्यू आएगी वो पॉजिटिव में कर देगा। अगर हमारे पास कोई वैल्यू माइनस टू आई तो मॉड माइनस टू का मतलब होता है पॉजिटिव टू। मॉड की, मॉड एक फंक्शन भी है, आपने पढ़ा होगा फंक्शन उसमें चैप्टर में, फंक्शन नाम के चैप्टर में, कि मॉड होता है जो माइनस को प्लस में कन्वर्ट कर देता है। सो हम कर लेते हैं, इसका Determinant निकाल लेते हैं। So three into one minus of minus four into two is equal to two x dot x minus five into one. So three one जा थ्री माइनस माइनस ऑफ एट, मैं एक स्टेप करके दिखाऊँ ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन ना हो। Two x square minus five eleven is equal to two x square minus five. So two x square is equal to sixteen and x square is equal to eight. So अगर हम एक्स की वैल्यू निकालेंगे सो अंडर रूट एट आएगी, which is plus minus again. So square यहाँ पे हमारे की वैल्यू एट है, देन हम एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो प्लस माइनस के साथ अंडर रूट आता है। एंड इसमें दे रखा है मॉड एक्स की वैल्यू निकालनी है। सो मॉड एक्स की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास विच इज पॉजिटिव लेंगे तो प्लस का एट, एंड हम इसको टू रूट टू भी लिख सकते हैं। So option C is correct. यहाँ पे मैं आपको हर एक करके भी दिखा रहा हूँ, सॉल्यूशन भी एंड ऑप्शन भी बता दे रहा हूँ। सो आपको कॉन्सेप्ट आना चाहिए इसके लिए, एंड मैं आपको कॉन्सेप्ट बता भी रहा हूँ साथ साथ, सो आपके क्वेश्चन आराम से हो जाएंगे। Next question, A and B are two matrices. ये एकदम कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है। मैंने आपको कंसेप्ट पढ़ाते समय भी बताया था कि Matrix Determinant में बहुत सारे क्वेश्चन कंसेप्चुअल भी आते हैं, तो आपको कंसेप्चुअल नॉलेज होना बहुत जरूरी है। अब इसमें कोई थोड़ा न्यूमेरिकल क्वेश्चन नहीं है, ये एकदम कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। अगर आपको कंसेप्ट आता है देन आप ये क्वेश्चन आराम से कर लेंगे। So A and B are two matrix such that A B is equal to zero. कोई भी हमारे पास ए बी Matrix है, ए बी कोई Matrix होगी सपोज करिए, एंड बी भी सपोज करिए कोई Matrix है। अब उसमें बताया नहीं क्या ऑर्डर है, बट इसमें क्या बोला, जब हम ए बी के मल्टीप्लाई करेंगे तो वो जीरो आ रहा है हमारे पास, नल Matrix आ रही है, बेसिकली नल Matrix. सो इसमें क्या बोल रखा है पहले ऑप्शन में, A may be null matrix but me B may not be a null matrix. इसमें मे का सब इस्तेमाल है, तो आप ध्यान से पढ़िएगा। सो इसका मतलब क्या है, कोई ए हमारे पास नल Matrix है, सपोज टू क्रॉस टू की नल Matrix है, एंड बी कोई भी, अ, नॉट नल Matrix है, मतलब इसमें टू थ्री फाइव सिक्स ऐसे करके हैं, तो ये ए है ये बी है, तो इसका सिंपल सी बात है इसका प्रोडक्ट जीरो आएगा। सो ये हमारे पास ट्रू है कि ए हमारे नल Matrix है और बी हमारे पास नॉन नल Matrix है, हम इसका प्रोडक्ट करेंगे A B equal to zero ही आने वाला है, तो ये ऑप्शन वन इज करेक्ट। अब बी, इसमें बी वाला ऑप्शन में क्या रखा है कि इसमें क्या रखा है, बी वाली नल Matrix और ए कोई भी Matrix है, वन टू थ्री फोर, ये ए वाली Matrix हो गई।
एंड इसमें दे रखा है बी जो है हमारे पास नल Matrix है। तो इस केस में भी अगर हम ए बी करेंगे तो वो जीरो आ जाएगा, which means कि ये सही बोल रहे हैं, बी वाला ऑप्शन भी ट्रू है। इसमें क्या बोल रहा है सी वाले में कि बोथ ए एंड बी में भी नल Matrix. मान लो ऐसा केस हो गया कि ये भी जीरो जीरो ए और ये भी zero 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 zero, so A भी जीरो है हमारे पास एंड बी भी जीरो है। सो ए बी एक चीज़ ही बताता है हमें कि ए बी का प्रोडक्ट जो हम करेंगे तो वो भी जीरो आएगा, which means ये भी एकदम ट्रू ऑप्शन है। अब एक कंडीशन आती है हमारे पास डी, इसमें बोल रहा है कि ये कोई Matrix है जिसमें कोई भी एंट्रीज ले लो आप, एंड बी भी कोई एंट्री है जिसमें non null, non null matrix है, मतलब इसमें जीरो नहीं है, मतलब जीरो वाली Matrix नहीं है पूरी जीरो जीरो वाली, हालाँकि जीरो हो सकता है इसके एलिमेंट में, बट क्या बोल रहा है कि हम ए कोई Matrix है बी कोई Matrix है, तो क्या इसमें जीरो आ सकता है? तो अब आंसर है यस। अब आप बोलेंगे कि कोई एग्जाम्पल नहीं है, तो मेरे पास अभी एग्जाम्पल नहीं है कोई ऐसा, बट ऐसा होता है बहुत सवाल आपने बुक में जब प्रैक्टिस करेंगे तो कोई आप Matrix से मल्टीप्लाई कर रहे हैं नॉन नल है, एंड जब आप Matrix मल्टीप्लाई करोगे तो सब एलिमेंट कट के उसका आंसर जीरो आ जाएगा। तो ऐसा भी एक पॉसिबल होते हैं कंडीशन। इसमें मे का शब्द इस्तेमाल है, तो ऐसा नहीं है कि हर एक केस में ऐसा होता है, मे मतलब कुछ केस में हो सकता है ऐसा, तो हम इसको ट्रू कहेंगे क्योंकि कुछ केस में ऐसा हो जाता है कि दो नॉन नल Matrix हैं एंड हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो उसका नल Matrix आ जाती है। सो इसका आप देखें तो ए बी सी डी सभी हमारे पास ट्रू है ऑप्शन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास which is A is a square matrix of order three. इसमें ध्यान से पढ़िए, स्क्वायर Matrix है, जैसे ए स्क्वायर Matrix सब कुछ क्वेश्चन में ही दे रखा होता है। ए स्क्वायर Matrix है ऑफ ऑर्डर थ्री है एंड हमें ये निकाल, ये दे रखा है एंड निकालना क्या है, ये निकालना है। तो मैंने Matrix determinant में आपको एक चीज़ बताया था कि फॉर्मूला आपको अच्छे से याद करने हैं। सो कुछ नहीं है इस क्वेश्चन में, आपको वो जो फॉर्मूले याद करें उसी को अप्लाई करना है एंड बहुत सिंपल क्वेश्चन है। अगर आपको फॉर्मूले याद है तो ये क्वेश्चन एक मिनट में निकल जाएगा, फॉर्मूले नहीं याद है तो क्वेश्चन नहीं हो पाएगा। सो मैं आपको फिर से बता दूँगा फॉर्मूला अगर आपको याद नहीं करें, बट आप याद कर लेना एग्जाम के लिए। जैसे आपने ये वाला पढ़ ही रखा है, A dot adjoint of A, A into adjoint of A का आपने पढ़ रखा है कि इसका क्या होता है, इसका होता है सिंपल सा determinant of A into I N cross N, where N cross in order की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, बट यहाँ थ्री क्रॉस थ्री रखा है तो थ्री क्रॉस थ्री लिख सकते हैं। सो ये होता है फॉर्मूला। सो इसमें दे रखा है, इसकी वैल्यू दे रखी है हमारे पास ten I, so ten I दे रखी है। अगर हम इसे इक्वेट करेंगे तो मतलब हमें क्या पता चला है कि determinant ऑफ ए की वैल्यू, determinant ऑफ ए की वैल्यू हमारे पास टेन है। सो यहाँ से determinant ऑफ ए की वैल्यू निकल गई। मैंने कुछ नहीं करा, फॉर्मूला लगाया एंड उससे हमारी वैल्यू अब यहाँ निकल गई। अब हमें क्या निकालना है, ये निकालना है, दूसरा दे रखा है one by twenty five. So हम क्या करते हैं, पहले हम ये निकालते हैं determinant of adjoint of A. So इसका ही फॉर्मूला है, मैंने आपको बताया था इसका फॉर्मूला क्या होता है, A to the power N minus one where N is order. मैं आपको साथ साथ फॉर्मूला भी बता दे रहा हूँ क्योंकि आपने अगर याद नहीं कर रखा हो तो रिवाइज हो जाएगा एक और, बट एग्जाम्स पहले आप अगेन मैं बोल रहा हूँ कि आप याद करके जाइए। सो इसका ये फॉर्मूला ये होता है, तो हम कुछ नहीं, हमें determinant ऑफ ए की वैल्यू निकालनी है एंड हम इसमें वैल्यू पुट करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा। सो determinant ऑफ ए टेन है एंड हमारे पास एन ऑर्डर होता है तो three minus one, so which is square हो जाएगा three minus sorry one here, यहाँ वन है, so three minus one two हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा एंड टेन स्क्वायर हो जाएगा हमारे पास हंड्रेड। बट हमें निकालनी है वन बाई ट्वेंटी फाइव की वैल्यू निकालनी है। सो अगर हम देखें यहाँ पे, यहाँ कौन साइड में कर दे रहा हूँ, one by twenty five adjoint of A. So adjoint इसकी वैल्यू हमारे पास क्या आई थी, हमारे पास इसकी वैल्यू आ गई थी हमारे पास hundred. So one by twenty five into hundred, so four. So यहाँ पे आंसर आएगा four. So option D is correct. So simple है, फॉर्मूले याद करने हैं आपको एंड सब क्वेश्चन हो जाएंगे। अब अगेन ये भी वही चीज़ है, इसमें भी कोई आप, आपको न्यूमेरिकल कैलकुलेशन नहीं करनी, बट वही था जो मैंने आपको पढ़ाया था कि प्रॉपर्टीज होती हैं एंड वो इंपॉर्टेंट थी एंड उसी से डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया। अगर आपको प्रॉपर्टीज याद है तो आप क्वेश्चन दो मिनट में कर लेंगे, दो मिनट भी नहीं, बहुत कम टाइम लगेगा इसको, एक मिनट से भी कम में लगेगा, आप सीधा ऑप्शन टिक कर देंगे, आपका हो जाएगा। बट अगर याद नहीं है तो अगेन आपको क्वेश्चन नहीं हो पाएगा। सो आपको कॉन्सेप्चुअल बहुत स्ट्रॉन्ग रहना है Matrix determinant. सो ये भी एक प्रॉपर्टी थी, आप देख सकते हैं, मैं आप दोबारा नहीं करा रहा, इसमें लिखी है तो आप नोट्स में देख सकते हैं, पहले जब मैं कराया था। A into B inverse is equal to B inverse into A inverse. So एक प्रॉपर्टी है, यस हम कह सकते हैं ये सेटिस्फाई करती है। A plus B inverse is equal to B inverse plus A inverse. ऐसी तो हमने कोई प्रॉपर्टी पढ़ी नहीं है जहां हमने आप चेक कर सकते हैं, जब आप उसमें जाएंगे पुराने वीडियोस में तो ऐसी कोई प्रॉपर्टी नहीं है, तो ये रॉन्ग ऑप्शन है। एंड अगर हम इसकी देखें तो A into adjoint of A is equal to, ये आपको समझा देता हूँ, जैसे हमने पढ़ा था A into adjoint of A is equal to, हमने पढ़ा था determinant ऑफ ए। सो इसने कुछ नहीं करा, इसने रीअरेंज करा एंड इसने क्या बता दिया हमें, एडजॉइंट ऑफ ए को इनने ऐसा लिख दिया कि determinant of A into A inverse. So yes ये ट्रू है क्योंकि ये से डिराइव है, सो ये ट्रू है, ये ट्रू है। एंड ये भी आपको पढ़ रखा होगा, ये प्रॉपर्टीज में बताया था determinant of A inverse equal to determinant of A the whole inverse. So option कौन से, A C D. So option A C D is correct. So next question है हमारे पास। सो इसमें थोड़ा सा ट्रिकी टाइप का क्वेश्चन है, बट ये टफ क्वेश्चन नहीं है, इसमें स्क्वायर भी दे रखा है, यहाँ पे ध्यान से देखें आप, स्क्वायर को भूल मत जाना। And lambda is equal to lambda दे रखा है और कुछ वैल्यूज दे रखी है हमें जो कि आगे काम आएगी, देखते हैं। एंड हम इसको सॉल्व करते हैं। तो सॉल्व कैसे करेंगे इस क्वेश्चन में? सो इन क्वेश्चन में क्या होता है, बेसिकली हम ट्राई करते हैं कि जो जैसे ये रो है, ये सॉरी कॉलम है, हम जैसे वन वन दे रखा है तो हम ट्राई करेंगे कि इनमें जीरो जीरो बन जाए मैक्सिमम जगह, दो जगह जीरो बन जाए और एक जगह वन ही रहे तब चल जाएगा, ताकि हमारा जो determinant निकालेंगे वो आसानी से कैलकुलेट हो जाए। वैसे ए बी सी बहुत सारे वेरिएबल हैं और अगर हम इसका determinant निकाले बैठे हैं उसका स्क्वायर है तो ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, बहुत लोग ऐसे ही छोड़ देंगे। बट मैं बताता हूँ इसका ईजी तरीका क्या है। हम क्या करेंगे, इन दो को जीरो बनाने की कोशिश करेंगे। अब let me show कैसे करेंगे। जैसे हमने क्या करा, हमने are to operation लगाया, एलिमेंट्री ऑपरेशन लगाया, R two gives R two minus R one, and हमने दूसरा ऑपरेशन लगा दिया। आप अलग अलग भी कर सकते हैं, मैं एक साइमल्टेनियसली करके दिखा रहा हूँ। R three gives R three minus हम कर सकते हैं या तो are to भी कर सकते हैं या आर वन भी कर सकते हैं। सपोज मैंने are to ही ले लिया, लेट सपोज, सपोज नो, नो चलो मैं आर वन ही ले लेता हूँ, R two minus R one ले लिया हमने। दो ऑपरेशन लगा, लगाएंगे ये एंड then हम देखेंगे कैसी रहेगी Matrix. सो हम आ, पहले आर वन Matrix तो ऐसी रहेगी एंड जो दूसरी Matrix है हमारे पास ये हमने रो ऑपरेशन लगाएंगे तो R two minus R one करेंगे, सो ये जीरो हो जाएगा एंड बी माइनस ए हो जाएगा, यहाँ पे B square minus A square हो जाएगा एंड यहाँ हो जाएगा, यहाँ पे जीरो हो जाएगा, सी माइनस ए हो जाएगा, यहाँ पे C square minus A square हो जाएगा। सो ये अभी तक हमारा रो ऑपरेशन रहा है एंड determinant की वैल्यू चेंज नहीं होती, हमने बता रखा है इसमें पहले ही प्रॉपर्टीज में आपको। सो इसमें अब हमने इतना कर दिया है एंड अब हम क्या करेंगे, determinant की वैल्यू निकालेंगे। सो माइनस वन, मैंने आपको बताया इस रो कॉलम वाइज करेंगे ताकि दो जीरो एलिमेंट है तो उस वजह से determinant आसान पड़ जाएगा। सो इसको हटाएंगे एंड मैं आपको सिखा चुका हूँ determinant निकालना, B minus A C square minus A square. अब माइनस करेंगे C minus A B square minus A square and then is equal to lambda put कर देंगे। आप थोड़ा पेज आगे कर लेते हैं एंड हमारे पता है कि इसके जो एकदम लास्ट में है एक स्क्वायर भी है, सो हम उसको फॉरवर्ड नहीं करेंगे because अगर वो फॉरवर्ड हो जाएगा तो हमारा आंसर निकालने में प्रॉब्लम हो जाएगी। सो माइनस वन हम करेंगे एंड then हम क्या करते हैं, इसमें से कुछ कॉमन ले लेते हैं। So B minus A common लिया एंड हम सी माइनस ए कॉमन लेते हैं। ये आपको पता है A square minus B square का फॉर्मूला है तो हम इससे कर सकते हैं। And B minus A common ले लिया, सी माइनस ए भी कॉमन ले लिया तो सी प्लस ए बच जाएगा यहाँ पे। Minus C minus A common है, बी माइनस ए कॉमन है, सो बी प्लस ए बचेगा। सो बी प्लस ए बचेगा तो अब माइनस साइन यहाँ पे है, मैं आपको एक और बार करके दिखाता हूँ। जैसे बी प्लस ए, बहुत लोग कन्फ्यूज हो जाएगी। सो बी प्लस ए यहाँ पे and bracket close close and again एक और बड़ा ब्रैकेट एंड हेयर स्क्वायर नहीं भूलना है आपको, इसलिए मैं बार बार ब्रैकेट लगा रहा हूँ, एक ही स्टेप सॉल्व कर रहा हूँ ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो। सो माइनस वन एंड हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे इनको सॉल्व करेंगे, B minus A C minus A and अगर हम इसको ओपन करेंगे, मैं आकर करके दिखा रहा हूँ, ए माइनस बी हो जाएगा, माइनस ए हो जाएगा विच इज़ कैंसिल, तो सी माइनस बी हो जाएगा यहाँ पे, सी माइनस बी।
एंड अगेन एक बड़ा सा ब्रैकेट इसके अंदर स्क्वायर। अब हम ये ये determinant की शॉर्ट फॉर्म शॉर्ट में हमने निकाल दिया ए बी सी वेरिएबल करके determinant की वैल्यू कह सकते हैं। सो, इसी तरीके से आपको करना है कि ऐसे करना है, आपको ट्राई करना है जब भी ऐसे ए बी सी बहुत सारे वेरिएबल आ जाएंगे तो आप ट्राई करना है कि कोई भी एक रो पकड़ेंगे या कॉलम लेंगे, उनमें क्या करना है दो एलिमेंट को जीरो कर देना है ताकि जब हम determinant निकालते हैं तो आसानी पड़ जाए। मैंने क्या करा, कॉलम में हमने देखा कि वन वन एंट्री है तो मैंने रो ऑपरेशन लगाया और इसमें जीरो जीरो जाएगा कॉलम में, तो दो रो जीरो जाएगी तो हम अपने एक ही से हम एक्सपेंड करेंगे तो हमारा determinant की वैल्यू थोड़ा कम पड़ शॉर्ट पड़ेगी। हमारे पास कुछ वैल्यू आ गई बट हमें दे रखा है ए माइनस बी की वैल्यू दे रखी है, बी माइनस सी की वैल्यू दे रखी है। सो इसी से हम करते हैं, ए माइनस बी वन दे रखा है, सो बी माइनस ए क्या हो जाएगा हमारा, बी माइनस ए वहाँ पे आया है which is one, and B B minus A दे रखा है, एंड सी माइनस ए हो जाएगा यहाँ से, C minus A is giving three, three दे रखा है, एंड सी माइनस बी हमारे पास जो चीज़ चाहिए, सो सी माइनस बी अगर हम करेंगे, बी माइनस सी दे रखा है तो सी माइनस बी हो जाएगा minus two, and B minus A minus B दे रखा है तो बी माइनस ए हो जाएगा माइनस वन। ये सब चीज़ हमें क्या है गिवन है क्वेश्चन में, एंड हम इसकी वैल्यू पुट कर देंगे देन आंसर मिल जाएगा। जैसे बी माइनस ए है हमारे पास minus one, so minus one minus one, C minus A three into minus two, and again एक बहुत बड़ा ब्रैकेट जिसमें स्क्वायर है, सो माइनस वन, अब हम स्क्वायर को अंदर ले सकते हैं तो square three minus minus cancel हो जाएगा, three minus two six, and यहाँ पे स्क्वायर एंड लैम्डा, सो ये तो वन हो जाएगा यहाँ पे, एंड लैम्डा की वैल्यू आएगी थर्टी सिक्स। सो मैंने आपको पूरे आराम से करके दिखाया है बड़े बड़े लेटर्स में ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन ना हो माइनस प्लस साइन का। सो यहाँ पे वो बेसिक चीज़ मैंने आपको बता दी, जब भी ऐसे क्वेश्चन आएंगे कि जीरो जीरो में जीरो जीरो करना है रोज को या कॉलम को, एंड उसे determinant निकाल निकाल देंगे एंड थोड़ी वैल्यू हमें दे रखी है उसको पुट करके हमारा आंसर आएगा। सो इसमें हमारा option B is correct, thirty six answer. So next हम क्वेश्चन करते हैं, इसमें दे रखा है कि स्क्यू सिमेट्रिक, अगेन वही कॉन्सेप्ट है स्क्यू सिमेट्रिक, आपको आना चाहिए स्क्यू सिमेट्रिक Matrix क्या होती है, A transpose equal to minus A. मैंने पहले क्वेश्चन में भी बताया था और पहले जो वीडियो बनाई उनमें भी बताया था। और मैंने एक और चीज़ बताई थी आपको, जो जो डायगोनल एलिमेंट्स है वो सब क्या होते हैं, जीरो होते हैं। सी डायगोनल एलिमेंट है तो ये जीरो हो जाएगी, तो उससे हमारा क्वेश्चन निकल जाएगा। सो स्क्यू सिमेट्रिक की आपको प्रॉपर्टी होता है two x minus one is equal to zero, three y minus two is equal to zero, four z minus three is equal to zero. बस आपको एक प्रॉपर्टीज याद होनी चाहिए, क्या Matrix कैसी होती है, क्या प्रॉपर्टीज होती है, क्या ऑपरेशंस है, उससे सब क्वेश्चन हो जाएंगे। अब x equal to one by two आ गया हमारे पास, वाई इज इक्वल टू हमारे पास टू बाई थ्री आ गया, जेड इज इक्वल टू हमारे पास आ गया थ्री बाई टू। अब हमें एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालनी है, x into y into z, so one by two into two by three into three by two.
सो हमारा आंसर आ गया वन बाय टू। सो देखा आपने किस तरीके से आंसर, सॉरी सॉरी यहाँ पे एक मिस्टेक है, which is z is equal to, z is equal to three by four आएगा यहाँ पे। छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखना, मैंने यहाँ मिस्टेक कर दी बट आपको नहीं करनी है। So z equal to three by four है, देन टू से कैंसिल होगा, देन टू टाइम्स होगा यहाँ पे। सो ये वन बाई टू बचा और वन बाई टू बचा, सो वन बाई फोर हो जाएगा। वन बाई टू इंटू मैं एक और, एक और स्टेप कर दे रहा हूँ, which is one by four is the answer. So option C is correct. इसमें भी simple matrix, skew symmetric matrix की प्रॉपर्टी आनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, आपको देख रहा होगा इसमें एक कॉलम, खाली कॉलम Matrix है, ये भी कॉलम Matrix है, तो कुछ नहीं करना आपको। इक्वालिटी वाली मैंने कंडीशन बताई थी, इक्वालिटी ऑफ Matrix, बस वही सेटिस्फाई कर देना है। इसके सब एलिमेंट इसके इक्वल होगा एंड वाला एलिमेंट इसके इक्वल होगा, उससे करेंगे तो आपको एक्स वाई जेड की वैल्यू आ जाएगी। सो करते हैं x plus y plus z is equal to eleven दे रखा है, और आप देख सकते हैं y plus z equal to eight दे रखा है, y plus z is equal to eight है। सो वाई प्लस जेड की हम वैल्यू यहाँ पुट करेंगे, so x plus eight is equal to eleven, x is equal to three, so x की वैल्यू आएगी three and x plus z equal to six है हमारे पास। सो एक्स की वैल्यू थ्री आ गई एंड जेड की वैल्यू निकाल देंगे, सो जेड की वैल्यू भी हमारे पास थ्री आ गई। अब हम क्या करेंगे, x plus y plus z equal to eleven है, तो x plus y plus z equal to eleven है, सो एक्स की वैल्यू थ्री है, वाई की वैल्यू निकालनी है एंड जेड की वैल्यू हमारे पास थ्री है is equal to eleven. So Y की वैल्यू आ गई हमारे पास six five. X plus two y minus three z की हमें वैल्यू निकालनी है क्वेश्चन में। हम x plus y plus x y और जेड की वैल्यू तो निकालनी, बट हमें क्वेश्चन में निकालना ये है। सो हम एक्स के वाई और जेड की वैल्यू पुट करेंगे एंड हमारा आंसर आ जाएगा। So three plus two into five ten minus three into three nine, so ten minus nine one and one plus three is four. So answer is four and option B is correct यहाँ पे। तो ये भी सिंपल क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए Matrix हमें दे रखी है एंड हमें कोई दे रखा है कि एन नेचुरल नंबर है, सेट ऑफ नेचुरल नंबर है, तो a to the power n निकालना है, क्या इक्वल होगा। अब बहुत से कहेंगे ये तो बड़ा अजीब सा क्वेश्चन है, बट अजीब सा नहीं है। इसमें क्या करना है, हमें a to the power n तक नहीं निकालना है, हमें टू और थ्री तक निकालना है। सो हम ए टू दी पावर टू निकालेंगे और हमें जब पैटर्न दिख जाएगा तो हम कह सकते हैं कि ए टू दी पावर का एन का पैटर्न भी सेम होगा जैसे ए टू दी पावर टू और थ्री का है। So one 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 one, so हम इसकी मल्टीप्लाई करेंगे, so one one two two and two two, so A square आ गया हमारे पास टू। अब ऐसे ही हम a to the power three निकालेंगे, टू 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 टू।
टू वन जा टू एंड टू टू वन जा two so four is coming हम इसकी मल्टीप्लाई करेंगे, इससे आपको सिखा रखा है मैंने किस तरह से इसकी मल्टीप्लाई होती है। एंड वैसे इस सेकंड में। सो, आपने एक चीज़ नोटिस करी होगी यहाँ पे क्या आ रहा है ये? टू कॉमन लेंगे तो ये आ रहा है one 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 and यहाँ पे भी अगर हम ए थ्री में हम क्या करेंगे टू स्क्वायर कॉमन लेंगे तो ये भी सेम ही आ रहा है वन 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 और वन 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 हमारे पास क्या Matrix है? ये हमारे पास Matrix है ए Matrix दे रखी है हमें वन वन वाली। और हमें ये दे रखा है। तो आप चीज़ नोटिस करिए, जब हमारे पास ये एन है, जब हमारे पास पावर एन है तो इसकी पावर आ रही है एन माइनस वन ये देख सकते हैं एन माइनस वन आ रही है। जैसे हमारे पास ए थ्री है और हमारे पास क्या आ रहा है two two square into A आ रहा है। सो अगर ये हम एन मान लें, इसको हमें निकालना क्या है A to power N so अगर ये एन है तो ये क्या है? इसको एक और तरीके में लिख सकते हैं three minus one A so आप देख सकते हैं एन माइनस वन है। सो थ्री के लिए होल्ड की कंडीशन अब हम टू के लिए देखेंगे तो ए स्क्वायर बराबर टू की power n minus one so two minus one two है so it is same as so आप देख सकते हैं जो एन है, यहाँ पे टू की पावर एन माइनस वन में आ रहा है। So option C is correct बस आपको पैटर्न देखना है, अगर आप पैटर्न देख गए तो आपके क्वेश्चन हो जाएगा। आप टू और थ्री तक निकालिए एंड आपको पैटर्न दिख जाएगा। एंड पैटर्न दिख जाएगा तो ए टू पावर एन को भी आप कह सकते हैं कि क्या आंसर है उसका। नेक्स्ट क्वेश्चन अगेन वही सिमेट्रिक Matrix के ऊपर है। हमें आना चाहिए सिमेट्रिक Matrix क्या होता है skew symmetric A transpose is equal to A होता है। सो हम क्या करेंगे? ए ट्रांसपोज निकालेंगे। Three two A minus five minus four zero B minus five three seven and A transpose equal हो जाएगा किसके? इसके इक्वल हो जाएगा, इस वाली Matrix के। सो, हम वैल्यू निकाल सकते हैं two A equal to minus four so A equal to minus two A की वैल्यू आ गई हमारे पास। And B again so B equal to three है। बी यहाँ पे बी एंड यहाँ three so B equal to three हो जाएगा। सो हमें निकालना क्या है? ए प्लस बी की वैल्यू निकालनी है। So A plus B is equal to minus two plus three one so option A is correct so simple symmetric matrix को आना चाहिए आपको क्या है? A transpose equal to A होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी थोड़ा सा जो determinant की फॉर्म में लिखाए थे उसी भी बेस्ड है, बस थोड़ा घुमा फिरा रखा है इन्होंने। बट आपको प्रॉब्लम नहीं लेनी इस क्वेश्चन को देख के कि कैसे होगा, मैं आपको हर एक स्टेप में सिखाऊंगा। इसमें बोल रखा है square matrix of size four मतलब ऑर्डर इसका फोर है एंड हमें determinant ऑफ ए की वैल्यू भी दे रखी है। अब हमें निकालना है, इस ये दे रखा है कि ए या बी की वैल्यू क्या होगी। सो स्टार्ट करते हैं। Adjoint of Adjoint of three A हमें दे रखा है two D two to the power A three to the power B. So मैंने इसका फॉर्मूला बताया था आपको adjoint of adjoint of A का determinant का। इसका फॉर्मूला होता है जो भी यहाँ वैल्यू होती है हमारे पास, इसको हम मान लेते हैं थ्री ए, सो थ्री ए दे रखा है, थ्री ए का determinant की power n minus one square is equal to two A three B. So N क्या है, ऑर्डर होता है और ऑर्डर दे रखा है इसका four. So three A and four minus one क्या होगा, थ्री, एंड थ्री स्क्वायर होता था nine, two to the power A three to the power B. अब हम इसको करेंगे इस, और आपको एक और प्रॉपर्टी याद होनी चाहिए यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट, आप डायरेक्ट इसको कर देंगे गलत हो जाएगा। जैसे के और ए होता है पावर नाइन, जैसे कोई भी है इसमें, सो अगर के बाहर आना होगा determinant से, तो के अगर ए का ऑर्डर है दे, दे रखा है मान लो थ्री क्रॉस थ्री, सो के आएगा determinant are K into cube into A का determinant. अगर कोई भी हमारे पास कांस्टेंट है जो determinant के अंदर है और उसे हमको determinant के बाहर लाना है, तो उसका जो अंडर वाले वैल्यू जैसे ए है, जैसे ए का determinant निकालना है तो उसका ऑर्डर का पावर आ जाती है इसमें। जैसे के का स्केलर है इसमें पावर आ गई इसमें। ये फॉर्मूला भी था, मैंने आपको कराया था I hope, but अगर नहीं कराया तो यहाँ से देख लीजिएगा, ये भी एक इंपॉर्टेंट है, यहाँ काम आएगा आपके। अब determinant के अंदर से बाहर लाना है हमें, तो ए का ऑर्डर है हमारे पास फोर, सो ये कैसे बाहर आएगा, three to the power four आएगा बाहर, एंड determinant ऑफ ए की पावर नाइन ऐसी रहेगी एंड इसकी भी पावर नाइन रहेगी, बिकॉज ये तो determinant से बाहर आया, वो तो इसकी, वो तो इसकी प्रॉपर्टी से आएगा, बट ये नाइन भी है तो साथ में नाइन भी आएगा इसके बाहर। एंड अगेन हम इसको सॉल्व करेंगे तो ए की determinant की वैल्यू देखिए सिक्स, सो हम ऐसे लिख सकते हैं सिक्स, सिक्स की power nine, three to the power B, तो यहाँ पे four to the power nine है, मतलब फोर कितनी बार मल्टीप्लाई होगा, नाइन टाइम्स, इसका मतलब ये हुआ फोर की पावर नाइन। सो यहाँ पे आएगा three to the power thirty six and three to the power thirty six को लिखा हम यहाँ पे इसको ब्रेक कर सकते हैं टू इंटू थ्री, सो इसको हम ब्रेक कर सकते हैं two to the power nine three to the power nine is equal to two A three. So three two को हम नाइन लिखा है ऐसे, एंड थ्री की power again thirty six plus nine which is forty five is equal to two to the power A three to the power B. अब ये कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, इक्वलिटी होल्ड हो गई, सो ए इक्वल टू नाइन आ गया हमारे पास and B is equal to forty five आ गया। एंड हमें पूछा क्या था, ए इक्वल टू नाइन आ गया, B equal to nine five forty five आ गया। पूछा था ए प्लस बी की वैल्यू क्या होगी, सो ए प्लस बी की वैल्यू आ गई यहाँ पे, मैं ऊपर सॉल्व बता देता हूँ। हम अपन ए इक्वल टू आ गया था नाइन and B forty five. So A plus B की वैल्यू आ गई हमारे पास fifty four. So that's it. इसमें आपको बहुत एक दो तीन चीज़ ध्यान रखनी है, तो आपको फॉर्मूला आना चाहिए वाला determinant का, एडजॉइंट वाला, एंड अगेन ये वाला भी आना चाहिए कि कोई कांस्टेंट है determinant के अंदर, उसको हमें बाहर लाना है तो कैसे आएगा। सो ये भी एक फॉर्मूला है, दो तीन फॉर्मूले थे जो इसमें आपको आने चाहिए। एंड पावर का गेम था इसमें, मेजरली पावर को आपको आना चाहिए, किस तरीके से पावर को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, पावर को इक्वल करते हैं। एंड ये आसान क्वेश्चन तो नहीं था, but it is a good level question कहूँगा मैं। और इसको आपको ऐसे क्वेश्चन के लिए आपको फॉर्मूला आना चाहिए एंड और कॉन्सेप्ट आने चाहिए, तब आपको ये क्वेश्चन आराम से हो जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, for which value of x determinant को दो Matrix दे रखी है। सो इसमें कुछ नहीं करना, हम पहले वही करेंगे, इसमें determinant की वैल्यू निकालेंगे एंड इक्वल कर देंगे तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी। सो पहले में three minus x square is equal to three minus eight. So three minus three is equal to x square minus eight. So x square is equal to eight, x is equal to plus minus root eight, x is equal to plus minus two root two. So option B is correct. Simple सा क्वेश्चन था ये। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें भी आपको बहुत चीज़ दिख रही होगी, साइन कॉस ये सब चीज़ दिख रही होंगी, बट इसमें भी घबराना नहीं है, सिंपल क्वेश्चन है, सॉल्व करते हैं। हम क्या करेंगे, इसमें determinant की वैल्यू निकालते हैं एंड हम रो वाइज को एक्सपेंड करेंगे। सो ये पहले तो जीरो है तो ये जीरो जाएगा एंड बीच में क्या है साइन। सो आपको पता है minus sine two alpha, formula से लिख रहा हूँ मैं, जैसे फॉर्मूला में हम लिखते हैं minus of one plus I J, but ये बीच वाला एलिमेंट है तो टू प्लस वन हो जाएगा, तो which is minus one to the power three हो जाएगा, विच इज माइनस आएगा यहाँ पे, डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ मैं। एंड हम इस रो के एक्सपेंड कर रहे हैं तो इसको इग्नोर करेंगे। सो ये तो जीरो जाएगा, साइन अल्फा स्क्वायर को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा माइनस, माइनस आता है यहाँ पे, जैसे जीरो माइनस आता है जीरो आएगा माइनस, फिर एक हमारे पास माइनस है, minus sine alpha cos alpha sine square beta. And ये हो गया हमारे पास। अब हम नेक्स्ट रो में बढ़ेंगे, नेक्स्ट सॉलिड और नेक्स्ट एलिमेंट में बढ़ेंगे and minus cos square alpha. Similarly इसमें भी करेंगे, इस रो को इग्नोर करेंगे, इस कॉलम को इग्नोर करेंगे एंड ये आएगा हमारे पास sine square alpha two sine square beta. So यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास इक्वल।
minus sine two alpha and यहाँ पर आ जाएगा sine alpha cos alpha sine square beta, minus आ जाएगा हमारे पास which is cos square alpha and यहाँ पे माइनस था तो और ये हमारे माइनस था तो हम कह सकते हैं इस माइनस को बाहर लेके प्लस में कन्वर्ट कर सकते हैं, प्लस कॉस स्क्वायर एंड हम ब्रैकेट ना लगाएँ तब भी चलेगा बिकॉज यहाँ पे तो मल्टीप्लाई हो रही है। So cos square alpha and sine square alpha two sine square beta. So next step हम करेंगे इसमें साइन टू अल्फा का फॉर्मूला आता है हमें, सो माइनस ऐसे रहेंगे two sine alpha cos alpha sine alpha cos alpha sine square beta and plus cos square alpha sine square alpha two sine square beta. So हम देखेंगे इसको मल्टीप्लाई करेंगे जहाँ जहाँ होगा, जैसे minus two sine square into sine into sine, so sine square alpha cos alpha into cos alpha cos square alpha and sine square beta तो अकेला बचा sine square beta plus two को आगे कर देंगे हम two cos square alpha sine square alpha and sine square beta. So आप देख सकते हैं ये वाला टर्म है और ये वाला टर्म है सेम है तो कैंसिल हो जाएंगे एंड ये आ जाएगा जीरो। सो determinant की वैल्यू आ गई zero. So option A is correct. यहाँ पे हमें बस साइन और हमें बड़े बड़े टर्म को इनको सॉल्व करना था, determinant को एक्सपेंड करना था कह सकते हैं, बट आपको अगर अच्छे से एक्सपेंड कर लेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। और एक और चीज़ है इसमें और भी ऑप्शन करेक्ट होंगे बिकॉज जीरो है तो इंडिपेंडेंट ऑफ अल्फा भी है, इंडिपेंडेंट ऑफ बीटा भी है, बट determinant ऑफ इसका वन तो होगा नहीं तो ये तो गलत है एंड ये वाले ऑप्शन सही है ए सी डी। सो आप इसमें देख लिया हमने कैसे करते हैं, इसमें बस साइन का फॉर्मूला भी आना चाहिए आपको एंड एक्सपेंड करना चाहिए, हो जाएगा क्वेश्चन। सो आई होप ये लास्ट क्वेश्चन है। सो ये मैंने आपको डायरेक्ट फॉर्मूला बता रखा था जब determinant वाला हमने चैप्टर पढ़ा था। सो इसमें वही अगर उस हिसाब से देखें तो हमारे पास आंसर आएगा ये वाला D is option D is correct, अगर आपको प्रॉपर्टी डायरेक्ट याद है तो। बट इसको करके भी दिखा देते हैं कैसे करेंगे। इसको हम रो वाइज कॉलम वाइज एक्सपेंड करेंगे तो हमें मिल जाएगा। जैसे हमने कॉलम वाइज एक्सपेंड करने गए तो ए वन वन हमने किया एंड determinant एक्सपेंड कर रहे हैं तो ये हमारे पास आएगा A two two A two three A three two three three and minus हम करेंगे बिकॉज determinant के फॉर्मूले से हम करेंगे तो, और यहाँ पे one two A one three A three two A three three plus column wise हम इसको एक्सपेंड कर रहे हैं तो लास्ट कॉलम लास्ट एलिमेंट है कॉलम का। So A one two A one three A two two A two three अब ये तो एलिमेंट्स हैं। अब इसमें एक और चीज़ रखी है जो ए आई इसने ए आई जे को तो एलिमेंट्स बता रखा है एंड ये जो बड़े ए आई जे दे रखा है इस, इस कैपिटल ए आई जे वो बोल रखा है को फैक्टर सो आपको बता रखा था मैंने को फैक्टर क्या होते हैं। Cofactor is nothing but cofactor ये होता है A plus I minus one to power I plus J and minus होता है इसके आगे। तो आपको दिख रहा होगा कुछ कुछ माइनस की तरह ही है। लेकिन अगर हम इसमें ये को फैक्टर का हम फॉर्मूला लगाएंगे, जो डेफिनेशन है या फॉर्मूला कह सकते हैं इसको, तो हम अगर इसमें लगाएंगे तो सेटिस्फाई करेगा। देखिए कैसे, जैसे माइनस ऑफ वन और ये कौन सी रो की बात कर ली, वन प्लस वन, सो टू हो जाएगा एंड माइनस तो ये है ही ऑलरेडी, सो माइनस है ही ऑलरेडी, सो ये स्क्वायर है, तो ये कह सकते हैं कि ए वन वन का को फैक्टर है, उसको हम डिनोट कर रहे हैं ए वन वन से। और अगर हम माइनस साइन को कॉमन लें और ए टू वन को खाली छोड़ें यहाँ पे और माइनस साइन को कॉमन लें और इसमें हम पुट करें value, so two plus one three हो जाएगा एंड बाकी माइनस का तो ये दे रखा है, so minus one to the power three is minus one आएगा और माइनस दे रखा है यहाँ पे, तो कह सकते हैं कि ये कुछ nothing but it is a cofactor of A two one. And अगर हम इसमें भी सेम करेंगे तो ये भी हमें पता लगेगा ये भी को फैक्टर है, तो इससे क्या आ जाएगा हमारा answer A one one element है और साथ में इसका को फैक्टर एंड यहाँ माइनस की जगह माइनस नहीं आएगा प्लस आएगा, बिकॉज हमने माइनस को इस्तेमाल करा इस वाले को फैक्टर फॉर्मूले में, सो ये को फैक्टर में कन्वर्ट हो जाएगा। So plus A two one and A two one capital नहीं, एंड नेक्स्ट ये एलिमेंट है एंड इसका को फैक्टर आ जाएगा थ्री वन। सो मैंने आपको कॉलम वाइज एक्सप्लेन करके बता दिया है एंड ये प्रॉपर्टी आप याद करिए डायरेक्ट, वैसे तो इतना एग्जाम में आपको एक्सप्लेन नहीं करना किसी को, बट आप याद कर लीजिए कि ये determinant की वैल्यू ये होती है एंड ये आपको एग्जाम में ये प्रीवियस ईयर में आ रखा है एंड आपके एग्जाम में जो अपकमिंग एग्जाम है CUET का उसमें भी आ सकता है। सो हमारे लगभग सारे क्वेश्चन हो गए और मैंने आपको सारे क्वेश्चन करके दिखाए हैं एक एक करके, बहुत सारे क्वेश्चन थे और ये सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन थे Matrix and Determinant के। सो आई होप आपको सब समझ आ गया होगा। आपने नोट्स रिवाइज कर ही लिए होंगे, जो मैंने कॉन्सेप्ट पढ़ाए थे वो कर ही लिए हैं एंड अब ये न्यूमेरिकल भी थे ये जो कि प्रीवियस ईयर में CUET में ही आ रखे थे, तो आपको अब कॉन्फिडेंस बूस्ट हो गया होगा। एंड इसके साथ हम आगे भी और सारे चैप्टर करेंगे, तब तक के लिए आप ये देखिए एंड आप कमेंट में अपने व्यूज़ बताइए कि आपको कैसा लगा, वीडियोस कैसे लगी, वीडियोस कैसी लग रही हैं एंड कोई मिस्टेक है तो वो भी बता दीजिए, हम उसको भी करेक्ट कर लेंगे आगे वाली वीडियो में। Thank you.